हेलो गाइस माही विलेच में आप सभी का स्वागत है I hope आप लोग बहुत अच्छ होंगे सो गाइस आज हम आपके लिए लेके आए हैं आइस क्रीम का बुल्कुल नया फ्लेवर जो आपने कभी नी खाया होगा और बहुत ही फायदेवन सो गाइस चलिए वेडियो स्टार्ट करते हैं यह जामुन थोड़के ले आये है और जामुन को अच्छे से 2-3 पानी में बहुत अच्छे से धुल लेणा है जो भी जामुन में मिटी वगएरा है वह अच्छे से साफ हो जाएगा और फिर धुलने के बाद हम इसको आगे का फ्रोजस्ट सुरू करेंगे मैं अब उडिए आप भूदो थी कौघ मुटानी है है अविएअ को भार आटाया है व्लेवर का जुछ से हम जामुके नहीं भी दोट बट ऐसा आइसक्रीम बनाते हैं कि कुछ फैदेमंद हो और बच्छों को बहुत जादा पसंद आया और साथ में हम लोगों को भी इस तरह हम सारा बीच बहुत अच्छे से निकाल लेंगे यह हमारे कुछ काम का नहीं बट इसका जो मोटा पार्ट है वह हम आगे यूज करने इस तरह हम चनी के मदश से इसको चान लेंगे बट जो जामून का मोटा पार्ट यह बच रहा है ना चनी में उसको हम आगे आइसक्रीम में यूज करेंगे इस तरह मैंने सारा जूस चान लिया और थोड़ा सा यह नमक मैंने डाल दिया है और यह बड़ी चमच दो मैंने च जरूर कीजिए को चैनल पर आप मेरे नए है तो पिलाइकर दबाना बुलकुल मुत भूलेगा और यह मैंने डिस्पूजल ले लिया है और इसमें जो जूस है उसको भर लेंगे और फिर इसको में एक पनी की मदश से अच्छे से ढख कर लेंगे ताकि इसका बाहर का जो बहुत अच्छी से जम गई है और इसको हम एक कैंची के मदद से थोड़ा सा कोना जो होता है कट कर लेंगे और फिर बहुत आराम से निकाल लेंगे आप देख सकते हैं आइसक्रीम बहुत अच्छी जमी हुई है आई हूप आपने ऐसी आइसक्रीम कभी नहीं खाई होगी और इस पर आप ट्राइ करेंगे तो आप बहुत आपको पसंद आने वाली है और आप हमेशा खाएंगे क्योंकि इस आइसक्रीम से आपको बहुत सारा बेनिफिट मिलता है आप देख सकते हैं आइसक्रीम बहुत अच्छी जमी हुई है और जो आइसक्रीम का जो फ्लेवर ह आपको पसंद आने वाला है तो आप सब्सक्रीम बहुत ही अच्छी है और साथ में इसक्रीम के इतने सारे फैदे हैं ना कि छोटी सी वीडियो में बताना बहुत ही मुश्किल है और आइसक्रीम बना के आप खाएंगे तो बहुत ही सारे बेनिफिट आपको मिलने वाले है इस वीडियो कैसा लतुए एक कमेंट में जरूर बताएएंगा और प्रीज हमें सपोर्ट करें लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब एक दोस्तों में शेयर करना बुलकूर मत भूले अपना ख्याल रखें मेल तरहें फीडियो में वीडियो देखने के अ वेप्ट बन्हें रहुड़े टारिए।